Hello friends, myself Dr. Shailesh Sancheti, MD homeopath from Pune. आज हम बात करेंगे Ulcerative Colitis के बारे में। आपने Ulcerative Colitis या कोलाइटिस ये बहुत बार वर्ड कॉमनली सुना होगा, लेकिन एक्चुअल में कोलाइटिस होता क्या है आज हम उसके बारे में बात करेंगे। सो, चलिए शुरू करते हैं। सो Ulcerative Colitis का मतलब होता है जो बड़ी आंत होती है यानी कि large intestine, जिसके अंदर अल्सर हो जाता है यानी कि ज़ख्म हो जाती है। अब इस वजह से क्या क्या होता है, इस वजह से loose motion हो जाएगा, loose motion में खून आएगा, पेट में सीवियर दर्द उठेगा और पेशेंट को ऐसा अर्जेंट तुरंत जाना पड़ेगा, मतलब वो रुक नहीं सकता है। अब ये कभी दिन में हो सकता है, कभी ये रात में भी दिक्कत हो सकती है। ये सब सिम्टम्स यानी कि loose motion, bloody diarrhoea, cramping pain, uncontrolled motion, timing कोई भी हो, और उसके लिए ज़रूरी नहीं कि आपने जैसे रेगुलर loose motion होता है वैसा हो। अब इसको बोलते हैं Ulcerative Colitis. अब Ulcerative Colitis जैसे मैंने बताया large intestine यानी कि बड़ी आंत के अंदर होने वाली तकलीफ। अगर ये इसके भी लोकेशन है, इसके लोकेशन में सबसे ये बहुत सारे केसेस में कहाँ पाया जाता है, बहुत सारे केसेस में एनल एरिया यानी कि संडास जहाँ से स्टोर होके निकलती है उस एरिया में सबसे ज़्यादा ये पाया जाता है। तो इसके अंदर जो लोकेशन वाइज इसके अलग-अलग नाम होते हैं। सो, इसमें फर्स्ट आता है जिसको बोलते हैं Ulcerative proctitis, यानी कि अगर inflammation rectum and lower part of the colon में हो जाता है तो उसको बोलेंगे अल्सरेटिव प्रोक्टाइटिस, ठीक है। सेकेंड नंबर, अगर एंटायर large intestine में इन्फ्लेमेशन हो जाता है यानी कि पूरे बड़े आंत में तकलीफ हो जाती है तो फिर उसको Pancolitis बोलेंगे। अब थर्ड पॉइंट है, अगर लिमिटेड एरिया में या फिर किसी एक साइड में अगर इम्पैक्ट होता है इन्फ्लेमेशन का तो उसको बोलेंगे Limited Colitis या एक स्पेसिफिक लोकेशन का कोलाइटिस। Ulcerative Colitis के साइन एंड symptoms के बारे में जानते हैं। Ulcerative Colitis ये अगर एक्यूट से शुरू होगा और if it is not treated well तो ये क्रॉनिक तक भी जाता है। मतलब पेशेंट्स ये बोलते हैं डॉक्टर साहब वैसे तो दिक्कत दस बारह साल से है, लेकिन कभी ज़्यादा होती, कभी कम होती, कभी सीजन वाइज होती, कभी फूड चेंज होने की वजह से होती। इसके अंदर जैसे मैंने आपको पहले ही बताया कि पेट में क्रैम्प्स आना, पेट में दर्द होना, loose motion सीवियर हो जाना, उसमें खून जाना, जिसके वजह से Weakness, Tiredness, एग्जॉशन फील होना, Nutritional insufficiency होना, जिससे के साथ साथ स्किन को रैशेस आना, स्किन को ब्लैक डिस्कलरेशन होना, साथ ही में उस पेशेंट को उस तकलीफ़ की वजह से हमेशा एक एंजाइटी बनी रहना कि मैं कहीं जाऊंगा और मुझे तकलीफ़ हो गई तो मैं क्या करूंगा। इन शॉर्ट ये सिर्फ बीमारी आपके शरीर को ही नहीं, ये आपके स्वभाव को, आपके रूटीन को और आपके प्रेजेंटेशन या कॉन्फिडेंस को भी अफेक्ट करती है। अब ये मेजर सिम्टम्स हमने Ulcerative Colitis में देखे। अब इसके क्रॉनिक सिम्टम्स यानी कि क्रॉनिक केस में क्या क्या हो सकता है? वेट Loss रहेगा, अच्छा उसके बाद जॉइंट पेन रहेंगे, या पेशेंट को माउथ अल्सर की शिकायत रहेगी, या पेशेंट का मसल वेस्टिंग हो गया होगा, यानी कि वो उस पेशेंट का आपको एक कैचेटिक लुक, यानी कि जिसको बोलते हैं ना ये कि बंदा बहुत थक गया, उसके अंदर शरीर में ताकत नहीं और उसका वेट Loss हो गया, वैसा बंदा आपको इसके अंदर दिखेगा। सो ये हो गए sign and symptoms. So ulcerative colitis की वजह क्या है? सो Ulcerative Colitis की वजह यह है कि ये ऑटो इम्यून डिसीज है, यानी कि अपने बॉडी के सेल्स ही अपने बॉडी पे अटैक करते हैं, इसको ऑटो इम्यून डिसीज बोलते हैं। अब बात करते हैं इसके लिए कौन से कौन से टेस्ट करने चाहिए। सबसे पहला टेस्ट आएगा, जैसे कि मैंने बताया था कि लेट्रिन यानी कि स्टूल्स में खून जाएगा तो सीबीसी करेंगे, उसमें आपको डब्ल्यूबीसी बढ़ा हुआ दिखेगा, eosinophil count up and down दिखेगा, उसमें आपको आरबीसी का साइज दिखेगा, उसमें आपको एचबी भी कम हुआ है वो भी दिखेगा। दूसरा टेस्ट है, इसके अंदर आप कोलोनोस्कोपी कर सकते हैं, सिग्माइडोस्कोपी कर सकते हैं, जिसके अंदर आपको कितना एरिया, कौन सा एरिया, कितना इम्पैक्ट है, कितनी सीवियरिटी है, वो भी आपको दिखेगी। तीसरा है स्टूल टेस्ट कर सकते हैं, उसके अंदर स्टूल रूटीन हो ये चाहे स्टूल आप कल्चर कर सकते हो, जिसके अंदर कि आपको कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, कितना इन्फेक्शन है, वो भी आपको उससे पता चलेगा। इसके साथ में और एक है यानी कि सोनोग्राफी अगर आप करते हो तो भी उसके अंदर inflammatory process into the colon या large intestine लिख के आता है, जिसके अंदर लुकिंग लाइक अ कोलाइटिस ऐसा वर्ड भी लिख के आता है। हालांकि सीटी स्कैन या फिर एमआरआई में भी ये चीज़ें दिखती है। सो, अब बात करते हैं कि इसको हम प्रिवेंट कैसे कर सकते हैं। सबसे पहली बात देखिए, लाइफस्टाइल ये वर्ड जो है ये बहुत मायने रखता है। मतलब आप क्या खाते हैं, कितने बजे खाते हैं, कैसे खाते हैं। यानी कि अगर आपको कोल्ड ड्रिंक पीने की आदत है, कुरकुरे, लेस, फरसान, ऑयली स्टफ, बहुत मसाले वाला खाना, ज़्यादा तला हुआ, fried food, outside food, fatty food, store food, तो ये सब चीज़ें इनों से ये तकलीफ बढ़ने के या फिर ये आगे बढ़ने के चांसेस होते हैं। इसके लिए आपको इनको कम करना चाहिए। साथ ही साथ आपको गुड क्वांटिटी में दूध पीना चाहिए, नारियल पानी पीना चाहिए, अपने बॉडी को रिहाइड्रेटेड रखना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा फ्रूट सैलड, वेजिटेबल सूप्स ये लेने चाहिए। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, रात को लेट नाइट खाना और बैड हैबिट्स जो भी रहेगी, अल्कोहल, स्मोकिंग, ड्रिंकिंग, एनीथिंग, उनको सबको स्टॉप करना चाहिए। सो, दोस्तों अभी आपने समझा होगा कि Ulcerative Colitis क्या है, उसकी तकलीफ़ें क्या है, उसके लिए कौन सा टेस्ट करते हैं, उसके लिए कौन सा प्रिवेंटिव केयर है। अब बात करते हैं कि अगर ये सब कुछ ध्यान रखने के बाद या किसी कारणवश किसी को हो गया तो क्या कर सकते हैं। अब इसके अंदर एक बात तो समझने वाली है कि इंटेस्टाइन के अंदर अल्सर है, यानी कि फिर स्वेलिंग है, तो वहाँ पे तो कोई जाके ड्रेसिंग तो करेगा नहीं, मतलब ये एक समझने वाली पॉइंट है। अब इसमें अगर आपने ये भी देखा होगा कि आपने दवाई ली है, थोड़े दिन के लिए ठीक रहा, वापस जैसे दो चार महीने हो गए वापस शुरू हो गए। Here homeopathy plays a very best role. अभी हमारे पास बहुत सारे केसेस हैं जिनके अंदर हमने Ulcerative Colitis को ट्रीटमेंट दी है और उन पेशेंट की क्वालिटी ऑफ लाइफ और उनके साइन एंड सिम्टम, साथ ही साथ उनको जो भी दिक्कतें हो रही थी जैसे अचानक मोशन आना, खून जाना, वेट लॉस होना, जॉइंट पेन, रैशेस, एनीमिया, थकान, body hair loss, everything that is got all settle after having homeopathic treatment at our place. अब अक्सर ये पेशेंट की चर्चा रहती है कि homeopathy सिर्फ सर्दी खांसी के लिए चलता है क्या, या फिर बाकी और चीज़ों के लिए चलता है, तो ये Ulcerative Colitis जैसे सिचुएशन के लिए homeopathy क्या सही में हेल्प करेगी? तो ये एक बात तो समझने वाली है कि हाँ, इसमें ज़रूर हेल्प करेगी, क्योंकि इससे आपका homeopathy में सिर्फ हम दवाई नहीं देते, हम आपको लाइफस्टाइल कैसे करना है, खाना कैसे रखना है, किस तरीके का एक्सरसाइज करना है, उसमें हम जो आपको मेडिसिन देते हैं आपकी कितनी रिक्वायरमेंट है, आपको कौन से एरिया में तकलीफ़ है, आपके मोशन के अंदर म्यूकस आता है नहीं आता है, खून कितने बार आता है, कितने क्वांटिटी में आता है, आपके रिपोर्ट्स में क्या क्या आया है, वो सब हम आपको एनालाइज करके उसको प्रॉपर एक्सप्लेन आपको करते हैं। हालांकि आपने ये देखा होगा कि एज अ पेशेंट हम अगर किसी डॉक्टर के पास जाते हैं तो ये इतना ही बोलते हैं हाँ दवाई ले लो, ध्यान रखो, हो जाएगा। लेकिन नहीं, अगर आपको आपकी डिसीज़ के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन अगर चाहिए और उसको अगर ध्यान रख के ठीक करना का अगर आप सोचते हो तो doctor Shailesh Sancheti advance homeopathic clinic is the best place for you. हालांकि homeopathy में इसमें ये जो एक मिथ है, यानी कि एक फॉल्स परसेप्शन है, homeopathy स्लो एक्टिंग है या homeopathy में बहुत सारे डाइटरी रिस्ट्रिक्शंस है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। रिस्ट्रिक्शन आपकी बीमारी के हिसाब से होते हैं और homeopathy ये फास्टेस्ट एक्शन है। ये जब आप खुद आओगे, एक्सपीरियंस करोगे, बाकी पेशेंट के साथ चर्चा करोगे, तब आप इस बात को ज़रूर समझोगे। एनीवेज, अगर इसके अलावा आपको Ulcerative Colitis के बारे में और कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए so feel free to ask. हमारा कमेंट सेक्शन ओपन आपके लिए है। हमारे यहाँ पे मेडिसिन ऑनलाइन कंसल्टेशन भी होता है, medicine through speed post courier भी मिलता है और आप हमें व्हाट्सएप पे कांटेक्ट करके भी आपके रिपोर्ट शेयर करके भी ट्रीटमेंट ले सकते। सो ओवरऑल ऑनलाइन ट्रीटमेंट भी अवेलेबल है। So stay tune with doctor Shailesh Sancheti advance homeopathic clinic, Pune. Thank you.